तो फ्रेंड्स क्लास fire क्लास के बारे में थोड़ा सा डिटेल से जान लेते हैं कि किस क्लास के अंतर्गत किस प्रकार की फायर आती है। जैसे कि Class A fire होती है फ्रेंड्स, जो Class A fire होती है वो वुड, क्लॉथ, पेपर, रबड़ या एनी प्लास्टिक मटेरियल पर जब आग लग जाती है तो Class A fire के अंतर्गत वो आती है। और तो Class A के अंतर्गत वुड, पेपर और टेक्सटाइल, प्लास्टिक, ये इस प्रकार की आग जो पर लगी आग को बुझाने के लिए हम वाटर का यूज़ करते हैं, जो Class A के अंतर्गत आता है। और इसकी पहचान के लिए इसके सर पे रेड बैंड लगा होता है, यानी कि लाल कलर का बैंड होता है, तो इस जिससे उसकी पहचान की जाती है। तो फ्रेंड्स मैंने आपको ये तो बता दिया है कि वाटर extinguisher का यूज़ कहाँ करते हैं, किस क्लास पे की आग बुझाई जाती है, और मेन चीज़ ये है कि कौन सी आग हम कौन सी आग पे हम इसका प्रयोग नहीं कर सकते। तो electric fire and flammable liquid fire जो होती है फ्रेंड्स, उसमें हम Class A fire का यूज़ नहीं कर सकते, यानी कि वाटर का यूज़ नहीं कर सकते हम। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं क्लास बी। क्लास बी क्या है, किसके अंतर्गत आती है? तो जो क्लास बी है फ्रेंड्स वो फोम fire extinguisher के अंतर्गत आती है, यानी कि तेलिया आग, अगर कहीं तेलिया आग लगी, फ्लेमेबल लिक्विड पे आग लगी या ऑयल पे आग लगी हुई किसी भी जगह, तो उसको बुझाने के लिए हम फोम fire extinguisher का प्रयोग करते हैं, जो कि क्लास बी के अंतर्गत आता है। और इसकी पहचान के लिए इसके जो एक्सटिंग्विशर होता है उसके ऊपर क्रीम कलर का बैंड लगा होता है, यानी क्रीम कलर का कलर कलर लगा हुआ होता है, जिससे कि उसकी पहचान होती है कि फोम fire extinguisher है। और फ्रेंड्स इसका यूज, क्लास बी का यूज हम किस चीज़ पर नहीं कर सकते, यानी कौन सी आग पर नहीं कर सकते। तो इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट पर लगी आग पर हम क्लास बी फायर का यूज़ नहीं कर सकते, या फिर मेटल पर लगी आग पर हम क्लास बी फायर का यूज़ नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं क्लास सी के बारे में। तो जो क्लास सी होती है उस जैसे कि गैस पे लगी आग या लिक्विड फील्ड गैस पर लगी आग को बुझाने के लिए क्लास सी का यूज़ किया जाता है, यानी कि उसके लिए हम ड्राई पाउडर extinguisher का यूज़ करते हैं क्लास सी के अंतर्गत। ड्राई पाउडर extinguisher का यूज़ करके हम क्लास सी के अंतर्गत हम लिक्विड फील्ड में गैस और गैस पर लगी आग को बुझाने के लिए हम ड्राई पाउडर पाउडर extinguisher का यूज़ करते हैं, जिसका कि जिसकी पहचान जो होती है फ्रेंड्स वो ब्लू कलर का बैंड इसके ऊपर अलग से कलर लगाया हुआ होता है, जिसका कि ब्लू कलर होता है ड्राई पाउडर extinguisher का, तो उससे उसकी हम पहचान कर सकते हैं कि ये ड्राई पाउडर extinguisher है, ब्लू कलर से उसकी पहचान होती है। इसका यूज़ करके हम गैसों पर लगी आग को बुझाने के लिए इसका यूज़ करते हैं। मेन चीज़ यही है, यानी कि उसके बाद इसका यूज़ ए बी सी तीनों में कर सकते हैं हम, लेकिन मेन जो है ए इसका यूज़ हम गैस की आग को बुझाने के लिए करते हैं, ड्राई कैम ड्राई पाउडर extinguisher का यूज़। तो क्लास सी के अंतर्गत कौन सी आग आ गई, गैस से गैस पर लगी आग को बुझाने के लिए हम ड्राई पाउडर केमिकल और ड्राई पाउडर extinguisher का प्रयोग करते हैं, तो ये क्लास सी के अंतर्गत आती है।
तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं क्लास डी। तो क्लास डी जो होती है फ्रेंड्स, ये सीटीसी सिलेंडर extinguisher का इसमें यूज़ किया जाता है, यानी कि इलेक्ट्रिक आग पर आग पर काबू पाने के लिए हम सीटीसी extinguisher का यूज़ करते हैं, जो क्लास डी के अंतर्गत आता है। मेन चीज़ ये है। और उसके बाद जो है मेटलिक आग पर, यानी कि मेटल है, मेटल पर आग लगी हुई है तो उसका यू बुझ, उसको बुझाने के लिए भी हम क्लास डी फायर का यूज़ करते हैं, यानी कि हम सी टी सी extinguisher का यूज़ करेंगे। सी टी सी extinguisher जो होता है फ्रेंड्स, इसकी जो फुल फॉर्म है कार्बन टेट्राक्लोराइड के नाम से इसे जाना जाता है। और इसका जो कलर पीतल, पीतल का सिलेंडर होता है, पीतल का पूरा पूरा सिलेंडर जो होता है ये पीतल का होता है। और इसमें जो है डबल एक्सचेंज फोर्स वाला पंप लगाया हुआ होता है। इसके ऊपर लगे हैंडल द्वारा इसका प्रयोग किया जाता है और सिलेंडर पर कार्बन टेट्राक्लोराइड का तरल का पदार्थ इसके अंदर भरा हुआ होता है पीतल के सिलेंडर के अंदर। और सिलेंडर के अंदर जो है कार्बन टेट्राक्लोराइड का पदार्थ भरा होता है, जिसकी की फुल फॉर्म मैंने आपको बताई, सीटीसी की फुल फॉर्म कार्बन टेट्राक्लोराइड है। इसका प्रयोग किया जाता है और यह जो है भाप के रूप में बाहर निकलता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं क्लास एफ फायर की। तो जो क्लास एफ फायर होती है फ्रेंड्स, जैसे कि कुकिंग ऑयल्स या डीप फेल्ट ऑयल पे फायर लगी या डीप फेल्ट पे फायर लगी हुई, तो उसको बुझाने के लिए हम क्लास एफ फायर का यूज़ करते हैं, जिसके लिए कि हम वेट केमिकल extinguisher का प्रयोग करते हैं, जो क्लास एफ फायर के अंतर्गत आता है। इसका यूज़ करके ही हम कुकिंग ऑयल्स या डीप फेल्ट फायर की आग को बुझाने के लिए क्लास एफ फायर का यूज़ करते हैं, यानी कि फेल्ट वेट केमिकल extinguisher का यूज़ करते हैं। और फ्रेंड्स इसकी पहचान जो वेट केमिकल extinguisher की पहचान है, उसके इसके लिए इसके सर के ऊपर जो बैंड लगा होता है वो येलो कलर का लगा होता है, जिससे कि इसकी पहचान होती है कि ये वेट केमिकल extinguisher है। और कहाँ हम इसका यूज़ नहीं कर सकते, जैसे कि इलेक्ट्रिक फायर पे इलेक्ट्रिक पे आग लगी है तो हम इसका यूज़ नहीं कर सकते, और फ्लेमेबल और लिक्विड फायर गैस इन चीज़ों पे हम वेट केमिकल extinguisher का प्रयोग नहीं कर सकते। तो उसमें जो है wet chemical class F fire के अंतर्गत आता है। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं क्लास ई फायर की। जो तो क्लास ई फायर है उसमें हम जो है सी ओ टू का यूज़ करते हैं, यानी कि सी ओ टू सिलेंडर का हम यूज़ करते हैं, जिसका यूज़ कि हम बी क्लास बी और क्लास ई में करते हैं। यानी कि जैसे कि हम इलेक्ट्रिक आग लगी हो तो उसको बुझाने के लिए भी हम सी ओ टू का यूज़ कर सकते हैं, और फ्लेमेबल लिक्विड हो गया, लिक्विड सॉलिड हो गया, इन चीज़ों को बुझाने के लिए हम सी ओ टू का यूज़ करते हैं, जो कि क्लास ए ई के अंतर्गत आता है। और, और मेन चीज़ ये है कि किसको बुझाने के लिए हम इसका सी ओ टू का यूज़ नहीं करते। तो Class A और क्लास सी की आग को बुझाने के लिए हम जो है सी ओ टू सिलेंडर का यूज़ नहीं करते हैं, इम्पोर्टेंट ये है। और इसकी पहचान के लिए इस पर एक जो बैंड होता है वो ब्लैक कलर का बैंड होता है, जिससे कि इसकी पहचान होती है क्लास ई की। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं क्लास के फायर की। तो जो क्लास के फायर होता है वो जो कुकिंग ऑयल्स, एनिमल फैट्स या वेजिटेबल जो ऑयल्स से लगी आग को बुझाने के लिए हम क्लास के फायर का प्रयोग करते हैं, जिसके कि आपको दिखाया गया है इस प्रकार का उसका extinguisher होता है सिल्वर कलर का।
ठीक है, क्लास के फायर का। तो क्लास के फायर के अंतर्गत कुकिंग ऑयल्स, एनिमल फैट्स या वेजिटेबल ऑयल पे जब आग लग जाती है तो उसके लिए हम क्लास के फायर का यूज़ करते हैं। तो ये इस प्रकार का उसका extinguisher होता है जिसका हम प्रयोग करते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को अंत तक देखने के लिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करना फ्रेंड्स। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो की जो अपडेट रहेगी उसमें।